नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका न्यूच धरोहर पर आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि आखिर शनिवार को क्यों की जाती है हनुमान जी की पूजा इस पर हमें दो किवदंतिया देखने को मिलती है पहली किवदंति के अनुसार एक बार राक्षस राजा रावर्ण ने शनिदेव को बंदी बना दिया था और लंका में माता सीता को खोजने गए हनुमान जी ने शनिदेव को मुक्त करवाया था तब शनीदेव ने कहा था हनुमान जी की पूजा करने वाले भक्तों पर शनीदेव की विशेश कृपा रहेगी और जो भी शनीवार को हनुमान जी की पूजा करेगा शनीदेव उस पर प्रसन्न होंगे जबकि सकंद पुरान की अनुसार एक बार हनुमान जी श्री राम की किसी कार में व्यस्त थे उस जगह से शनीदेव जी गुजर रहे थे कि रास्ते में उन्हें हनुमान जी दिखाई पड़े अपने सभाव की वजे से शनीदेव जी को शरारत सूजी और वे कार में बाधा डानले हनुमान जी के पास पहुच गए हनुमान जी ने शनीदेव को चेतावनी दी और उन्हें ऐसा करने से रोका पर शनीदेव जी नहीं माने हनुमान जी ने तब शनी देव जी को अपनी पूछ से जगड लिया और फिर से रामकार करने लगे कार करते समय वे इधर उधर जा रहे थे इस दौरान शनी देव जी को बहुत सारी चोटे आई शनी देव ने बहुत प्रयास किया पर बाला जी की कैद से खुद को छुड़ा नहीं पाए उन्होंने हनुमान जी से विनती की पर हनुमान जी कार में खोए हुए थे जब राम कारिर खत्म हुआ तब उन्हें शनी देव जी का खयाल आया और तब उन्होंने शनी देव को आजाद किया शनीदेव जी को अपनी भूल का एहसास हुआ और उन्होंने हनुमान जी से माफी माँगी कि वे कभी भी राम और हनुमान जी के कारेओं में कोई बाधा नहीं डालेंगे और श्रीराम और हनुमान जी के भक्तों को उनका विशेश आशीश प्राप्थ होगा शनीदेव जी ने हनुमान जी से कुछ सरसों का तेल मांगा जिसे वो अपने घावों पर लगा सके और जल्द ही चोटों से उभर सके हनुमान जी ने उन्हें वो तेल उपलब्द करवाया और इस तरह शनी देव के जत्म ठीक हुए तब शनी देव ने कहा कि जो भी भक्त शनीवार के दिन मुझ पर सरसों का तेल चड़ाएगा उसे मेरा विशेश आशीश प्राप्थ होगा माननेता है कि शनीवार को हनुमान जी की पूजा करने से शनी की साड़े साती से होने वाले कष्टों का निवारन हो जाता है रामभक्त हनुमान जी की शनीवार को पूजा से शनी का प्रकोप नियंतरित होता है इससे सूर्य वा मंगल के साथ शनी की शत्रता वा योगों के कारण उत्पन कष्ट भी दूर हो जाते हैं हनुमान जी और शनी देव की कहानी का सफर यहीं समाप्त करते हैं अगर आप हमें पेजबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो करें और हमारे नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकन दबाएं और यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबा कर पाएं सबसे पहले नोटिफिकेशन वीडियो को लाइक करें शेयर करें और कॉमेंट करके बताएं कि कैसा लगा आपको ये वीडियो का